हेलो चिल्डरेन अभी आपको आपकी बहाशा मादूरी की पाठे पुस्ता निकालनी है हमने इसके पहले वीडियो में सयुक्त अक्षर और उनके प्रयोग पड़ा था तो आज हम पेज नंबर 61 नादान बक्रिया ये पाठ पड़ेंगे तो देखो आप चित्र में देख सकते हैं कि यापर देखो दो बक्रिया है आपने सामने खड़ी है यह है खजुर का पेड और यहाँ पर है पहाड इन पहाडों के बीच में क्या है नदी है और देखो याँ पर देख रहे हैं कि यहीं दो बकरिया पानी में गिर गई है पहले में रिड गरथी फिर बाद में आपको इस्प्लैन करूंगी पहाडों के बीच में नदी थी नदी के दोनों किनारों के पत्थरों पर एक खजूर का पेड़ रखा था दो बकरिया चरती चरते पूल पर जा पहुची दोनो आमने सामने डड़ गई एक ने दुसरे को धमकी दी पीछे हट जाओ पहले मुझे पार जाने दो कोई भी न मानी दोनो अड़ी रही वही खड़ी रही फिर आपस में सिंगों से बिड़ गई कुछ देर लड़ी फिर दोनो नदी में गिर गई नादान बकरिया आपस में समझोता नहीं कर पाई नादान लोग इसी तरह अपनी जान गवा देते है जैसे कि आपने सुना कि पहाड़ों के बिच में क्या थी नदी थी और ये दोनो नदी के किनारों के पत्थरों पर ये जो नदी का किनारा इन पत्थरों पर क्या था एक खजूर का पेड था तो दो बकरिया चर्ते चर्ते देखो एक बकरी इस रास्ते से घास खाते खाते और ये दूसरी बकरी इस दूसरे रास्ते से घास खाते खाते यानि चर्ती चर्ती वहाँ पूल पर जा पहुची तो दोनों आमने सामने डट गोई एक ने दूसरे को धमकी दी कि तुम पिछर जाओ ये इसको बोलती कि तुम पिछर जाओ और ये इसको बोलती कि तुम पिछे हट जाओ पर एक भी नहीं मानि और बोले कि पहले मुझे पार जाने दो कोई भी न मानि दोनों अड़ी रही वो ही खड़ी रही, फिर उन्होंने एक दूसरे ने एक की बात नहीं सुनी, फिर दोनोंने क्या क्या आपस में जगडा करने लगी, सिंगों से भीड गई, फिर कुछ देर लड़ी, फिर दोनों ही पानी में गिर गई, नादन बक्रिया आपस में समझोता नहीं कर पाई, अग तो दोनों भी अपनी जान नहीं गवाते पर दोनों भी जगडने लगी वही डटी रही और हट करने लगी कि नहीं मुझे ही पहले जाना है तो उनकी इस नादानियत की वज़े से उनने क्या क्या अपनी जान गवा दी तो हमें कभी भी ऐसी नादानियत नहीं करने चाहिए और समझदारी दिखाने चाहिए नहीं तो फिर हमें बाद में पश्टावा होता है कि हमने ये गलाद कि आगर हमने वही उसी समय अगर समझोता किया होता समझदारी दिखाई होती तो ये बाद नहीं होती नादान बक्रिया अब यह आपका question number one है प्रश्णों के उत्तर लिखो तो पहला question क्या है पहाडों के बीच में क्या थी तो आपको answer लिखते समय क्या करना है यह इसा का इसा लिखना है सिप क्या इस शब्द की जगा आपको नदी लिखना है पहाडों के बीच में नदी थी दो बक्रिया चरते चरते कहा जा पहुची दो बक्रिया चरते चरते कहा की जगा पर आपको सिप पूल लिखना है पूल पर जा पहुची दो बक्रिया चरते चरते पूल पर जा पहुची नादान बक्रिया आपस में क्या नहीं कर पाई नादान बक्रिया आपस में समझोता नहीं कर पाई आपको जब इसकी पीडियाप मिल जाएगी तब आप CW नोटबूक में ये कॉपी कर लेना धन्यवाद